Madhya Pradesh में कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं। कल दस हजार केस एक दिन में सामने आए। निश्चित ही ये चिंता वाली बात है, मगर एक नई चिंता वाली बात यह है कि Omicron का एक नया वेरिएंट Madhya Pradesh के Indore में मिला है, जिसका नाम BA.2 है। और एक तीसरी चिंता की बात यह भी है कि Madhya Pradesh में मौतें भी लगातार बढ़, बढ़ रही हैं। पिछले छह दिन में छह मौतें हुई हैं। और इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए Madhya Pradesh के स्वास्थ्य चिकित्सा मंत्री डॉक्टर Prabhuram Chaudhary जी। डॉक्टर साहब, ये जिस तरीके से नए नए वेरिएंट मिल रहे हैं, तो ये कितनी चिंता वाली बात है?
लीजिए, BA.1 को अभी Omicron वेरिएंट माना गया था। अब BA.2 और भी Omicron का वेरिएंट माना गया है, तो इसके भी अब केस निकल रहे हैं। और ये जो Omicron का प्रोटोकॉल है उसका भी जो पूरा पालन हम लोग करेंगे। अभी Madhya Pradesh में संख्या पिछले दो तीन दिन से ग्यारह हजार, दस हजार, आज नौ हजार चार सौ इक्यावन केस पॉजिटिव आए हैं और रिकवरी भी आज करीब आठ हजार चार सौ सत्तावन हुई है। तो केसों की संख्या तो अभी Madhya Pradesh में लगभग सत्तर हजार करीब है।
ऐसा कोई सरकार ने सोचा है कि ये हमारे यहाँ जैसे कई शहरों में पीक पहुंच गया है, तो हमारे Madhya Pradesh में कब ऐसे पीक पे पहुंच के फिर ढलान शुरू होगी?
अब अभी देखिए, एग्जैक्ट तो कुछ नहीं बताया जा सकता कि पीक कब आएगी, लेकिन अभी जो पिछले दो तीन दिन का अगर अब फिगर हम देखें तो ग्यारह हजार, ग्यारह हजार तीन सौ और फिर दस हजार, नौ हजार चार सौ करीब है। तो अब इससे हम लोग अंदाजा लगा सकते हैं। बाकी तो अब जिस तरीके से अभी केस तो फिलहाल निकल रहे हैं।
और ये मौतें भी हो रही हैं, छह दिन में छह मौतें हो गई हैं।
अब जो भी मौतें हुई हैं अभी वो ज़्यादातर कोमॉर्बिडिटी वाली हैं, जिनको अन्य बीमारियां भी हैं। और सब लोगों को ध्यान तो सबको रखना ही है, प्रोटोकॉल भी सबको पालन करना। पहले से ही हम लोग सबसे अनुरोध भी कर रहे हैं कि सब जो कोरोना का प्रोटोकॉल है उसका पालन करें। वैक्सीनेशन भी जो लोग छूट गए हैं वो लगवाते रहें।
मगर कोई नई पाबंदियां जैसे लागू करने की अभी ऐसी कोई बात सरकार सोच नहीं रही है?
नहीं, अभी भी Madhya Pradesh में काफ़ी पाबंदियां लगाई गई हैं। स्कूल भी अभी हमारे बंद हैं। इसके साथ ही हमारे जो शादी ब्याह हैं उसमें भी लिमिटेड लोग अलाउ किए हैं। अंत्येष्टि में भी लिमिटेड ही लोग हैं। तो जो अभी पाबंदियां हैं वो चल रही हैं।
यानी कि चिंता वाली बात तो है, मगर फिर भी सतर्क और, और सावधानी बरतनी जरूरी, क्योंकि जिस तरीके से मामले बढ़ रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं, उससे सरकार सोच रही है कि हो सकता है आने वाले या इस महीने के आखिर तक वो पीक है, वो केसेस कम होने शुरू हों और यही राहत वाली बड़ी बात होगी। कैमरामैन हुमेन देशमुख के साथ ब्रजेश राजपूत, ABP news, Bhopal.
ABP NEWS आपको रखे आगे।